बात हो रही है अमरीका की बड़ी कूटनितिक चाल की और जब बात हो रही हो और इस तरह की चाल हो क्योंकि जब भाई अंकल सैम चर्चा में हो और अंकल सैम दुनिया को जटका ना दे तो फीलिंग सी नहीं आती है और ऐसी इस्थिति में न्यूज निकल करके ये आ रही है कि इन्हों ने सौधी और रूस को चैलेंज करने के लिए एक तरीका अपना लिया है अचा बाइदा वे आप ज़्यादा इजद में हमें कहीं सम्मान देने लिकल पड़े और निकलते निकलते कह दे गुरुजी आप पहले ही कह दिये थे वही सब हो गया है सुनना तो हम वही चाहते हैं लेकिन थोड़ा इस मार्टनेस दिखा रहे हैं मुद्दा ये है कि आपको तीन किरदार बहुत अच्छे से पता है कौन-कौन से किरदार पता है बाइदिन वा पता है पुतिन पता है और किंग पिसल्मान पता है इनके वारे में ये भी बहुत अच्छे से पता है कि इन दौनों लोगों ने मिल करके बाइदिन को बहुत दुखा लिया है दुखा गाए लिया भीया दुखा इसलिए लिया है क्योंकि तेल दुनिया की सबसे वड़ी धिक्कत है और इस तेल को यही दो लोग अपने हाथ में कंट्रोल किये हुए है एक है ओपेक के नेता और एक है ओपेक प्लस के नेता हाला कि बाइडन ने इन दौनों को तरह तरह से समझाने की कौशिश करी कि भाईया दुनिया में महगाई बढ़ेगी अमरीका का विश्वास उदर जा दिये थे तो चलो उसको वापस टटोल लिया जाए हमको जादा ना अपने आपके उपर प्राउड करने की जर्वत है नहीं क्योंकि हम तो खैर बहुत पहले अनौंस कर दिये थे आपको याद है हमने आपको कहा था कि इंडिया ने ऐसा दाव चला है जिससे की पस्चिमी द पुरान कर रहा है ना जी कि कुछ दिनों बाद संभव है कि इंडिया से पहले अमरीका वेनेज्वेला में तेल निकालने पहुच जाए अब हमको क्या है ना एविडेंस दिखाने की आदत है एविडेंस के रूप में हम आपको सेशन का वो दिखा दिये लेकिन जो लोग पुराने है क्योंकि यह पुराने हैं क्योंकि आप